इस वक्त हम खड़े हैं वन मोर। इस वक्त हम खड़े हैं ganderbal के गगनगीर में, जहां पे कल एक दर्दनाक हादसा पेश आया है। आपने देखा होगा कि किस तरह से सात लोग जो है वो अपनी जान गंवा बैठे, जिसमें से एक डॉक्टर थे, तीन लेबरर्स थे, एक मैनेजर थे। और आपको बता दें जडमो टनल जो है उसका काम चल रहा है अभी, और उसके चलते हुए सुनने में यह आ रहा है कि कल ये सात लोग जब अपने काम से अपने बेस कैंप पे वापस आए थे, उन पर कुछ आतंकवादियों ने हमला किया, अंधाधुंध गोलियां चलाई, जिसके कारण वो अपनी जान गंवा बैठे। हालांकि इमरजेंसी में उनको उसके बाद स्किम्स सौरा श्रीनगर हॉस्पिटल भी शिफ्ट किया गया, लेकिन जब तक वो लोग वहां पहुंचे, एक एक करके इलाज किया गया उनका, डॉक्टर्स ने जो है उन्हें मृत घोषित कर दिया। आपको बता दें कि अपने विजय अयूब से कहूंगा आप पैन करें, ये देखिए अगर हम यहाँ की थोड़ा सा ज्योग्राफी की बात करें, टोपोग्राफी की बात करें, तो आ, यहाँ पर भागने का जो रूट है, एस्केप रूट जो है वो काफ़ी इजी हो जाता है। अगर आप बात करें तो इन पहाड़ियों के पीछे आ, साउथ kashmir के तरफ आप जा सकते हैं, और वही अगर आप ये रूट देखें, यहाँ से अगर आप सीधा जाएंगे तो ये आ, लेह Ladakh का नेशनल हाईवे है, और अभी तक ये एरिया जो है कॉर्डन ऑफ कर दिया गया है, और यहाँ पर अभी एक्सपेक्टेड है कि कुछ और हेवी डिप्लॉयमेंट होगी। हालांकि हमें भी यहाँ पर ज़्यादा देर रुकने नहीं दिया जा रहा है। आपने देखा कि किस तरीके से जब यह हादसा कल पेश आया, उसके इमीडिएटली तमाम जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, उन्होंने ट्वीट किया है। गृह मंत्री अमित शाह ने भी एक आ, हम कह सकते हैं कि एक ट्वीट किया जिस पर उन्होंने कड़ी निंदा की है और कहा है कि जिन्होंने भी हमला किया होगा उन्हें छोड़ा नहीं जाएगा। अब किस तरीके से आगे इस केस में डेवलपमेंट होगी वो कुछ ही देर में पता लगेगा। News18 के लिए गगनगीर से अयूब खान के साथ में सरोश कफील।